नमस्कार बागवान साथियों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से Rj Mehta YouTube channel पर। और आज जो ये टॉपिक है ये है बोर्डो पेंट या Stamp paste कह सकते हैं इसको, जो भी, या तने का जो पेस्ट या पेंट इसे कह सकते हैं। बहुत नामों से, अलग-अलग नामों से इसे जान सकते हैं लोग, अलग-अलग नामों से इसे जानते हैं या इसका नाम रखा है। तो आज इसके बारे में थोड़ा डिटेल में बात करेंगे, इसको कब लगाना चाहिए, इसका क्या सही समय है और इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं और ये करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहले बात करते हैं साथियों कि ये करना अति आवश्यक है, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी। और ये कब करना चाहिए, जैसे ही आप देख पा रहे होंगे हमारे बगीचे को, ये लगभग फोर्टी फिफ्टी सिक्सटी परसेंट के आसपास पत्ते झड़ चुके हैं, थर्टी फोर्टी परसेंट पत्ते आपके प्लांट में अभी बचे हुए हैं। तो ये बिल्कुल सही समय है, यानी कि अगर मैं मंथ के हिसाब से बताऊं, ये जो अक्टूबर का महीना होता है, अक्टूबर स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक जो पूरा महीना है, उस महीने में अगर आप ये पेस्ट करते हैं तने में तो सबसे बढ़िया कारगर सिद्ध आपके बगीचे के लिए होगा। वो इसलिए साथियों क्योंकि जो नवंबर का महीना होता है, जैसे ही पत्ते झड़ जाएंगे अक्टूबर नवंबर में आपके लोअर बेल्ट में, हाइट में भी अब झड़ने शुरू हो गए हैं, तो जैसे ही आपके फिफ्टी परसेंट के आसपास पत्ते झड़ जाएंगे, उसके बाद क्या होगा, जो सूरज की किरणें हैं, जब पूरा प्लांट खाली हो जाएगा तो सूरज की किरणें डायरेक्ट आपके तने में पड़ेगी, जिससे क्या होगा कि जैसे ये पहले के अगर आप देख रहे होंगे कि ये देखिए अंदर वाली साइड से एक साइड से पूरी स्किन आपकी जली हुई है और दूसरी वाली साइड से देखेंगे तो स्किन आपकी बिल्कुल सही है। तो ये जो स्किन जलती है ये नवंबर और दिसंबर के महीने में ज़्यादा सूरज की किरणें जो डायरेक्ट पड़ती है तने में, क्योंकि पत्ते नहीं होते हैं, बिल्कुल खाली हो जाता है बगीचा, तो उस वजह से आपके स्किन जल जाती है सामने से। तो उस वजह से अक्टूबर में अगर आप लगाते हैं तो ज़्यादा बढ़िया है। और पेस्ट के Stamp paste के बारे में अगर मैं बताऊं तो आप कोई सा भी लगा सकते हैं, ज़रूरी नहीं है आप बाल्टी वाला ही लगाएं जो मार्केट में मिलता है बहुत सारी कंपनियों का अलग-अलग। आप घर पे भी बना सकते हैं, चूना, नीला थोथा और अलसी का तेल और वाटर ये मिला के आप घर पे भी बना सकते हैं, जो आपको बेस्ट लगे। जैसे अगर आप घर पे भी मेहनत कर सकते हो तो घर पे मिला, मिला के बना सकते हैं, अगर आप बाहर से ले, लेना चाहते हैं बाहर से भी ले सकते हैं, काफ़ी सस्ते सस्ते दामों में बाहर भी मिल रहा है, तो आप मार्केट से बना बनाया भी ले सकते हैं। तो ये हो गया आपका लगाने का, कब लगाना ये भी हो गया। अब इसके फ़ायदे बताते हैं कि ये लगाने के क्या-क्या फ़ायदे हैं। सबसे पहली बात तो एक तो आपका बगीचा काफ़ी अच्छा दिखा, दिखेगा और तने बिल्कुल साफ़ रहेंगे। और दूसरी बात कि अभी जो ऊपर जितने भी बीमारियाँ हमारे यहाँ होली एफिड है या कोई भी कीट है जो ऊपर से उड़ नहीं सकता, जो नीचे चल के आएगा तो वो पेड़ में ही रहेगा। और उसको आप आगे जब आप दिसंबर में ऑयल स्प्रे करेंगे या फिर स्प्राउट होने से पहले आप फरवरी, मार्च, अप्रैल स्टार्टिंग में अगर आप एचएमओ की स्प्रे करते हो, कोई भी ऑयल स्प्रे आप करोगे तो उस साइड, उस टाइम में आप उसको ऊपर ही मार दोगे, वो नीचे नहीं आएगा। क्योंकि नीचे जो Stamp paste लगा है, ये आपका चूना, नीला थोथा वगैरह, इन चीज़ों का मिक्सचर ही होता है चूने का तो चूने की वजह से वो ऊपर से नीचे नहीं आ पाएगा। और दूसरी बड़ी बात जो नीचे भी होगी, जो नीचे आपके कोई भी कीट वगैरह होगे, वो ऊपर नहीं चढ़ पाएँगे। तो जो नीचे का है वो नीचे रहेगा, जो ऊपर का है ऊपर ही रहेगा, यानी कि ऊपर की रोकथाम आप स्प्रे से कर पाओगे और जो नीचे के है वो आपके तने के पेस्ट से होगी, वहाँ नीचे से ऊपर नहीं आपकी वो कोई भी बीमारी इंसेक्ट आपका नहीं आ पाएगा। तो ये दूसरा इसका सबसे बड़ा फ़ायदा हो गया। और तीसरे जो है कि अगर आपने बहुत तरीके का पेस्ट आ रहा है, Stamp paste आ रहा है, जैसे मार्केट में कोई ऐसा पेंट भी आ रहा है जिसको दो दो साल तक आप तने में एक बार लगा लो तो दो दो साल तक लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। पर अगर हो सके तो कोई ऐसा पेस्ट लगाए जो आप अभी लगाए, तीन चार महीने बाद आप दोबारा उसको लगा पाए। यानी कि अभी अक्टूबर में अगर आप लगाते हैं तो मार्च में जाके फिर से लगाए, ऐसा पेस्ट ज़्यादा अच्छा रहता है। उससे क्या होता है कि जो आपकी ये तने की मोटाई है वो अच्छे से बनते रहेगी, वो बिल्कुल टाइट नहीं करेगा। अगर कोई आपका दो साल तक का पेंट है जो दो साल तक नहीं गिर रहा है, वो आपके तने को पतला ही रखेगा, वो मोटा नहीं होने देगा। तो ये एक साइड इफ़ेक्ट है, बाकी वो भी बढ़िया ही है। उससे क्या बेनिफिट होगा कि आगे जाके मार्च अप्रैल में क्या होगा कि मधुमक्खी वगैरह दूर से अट्रैक्ट होगी, क्योंकि क्योंकि आपका जो पेस्ट है तने के पेस्ट की वजह से आपके बगीचे में जो एक अलग सा रिफ्लेक्ट करेगा वाइट, उसकी ओर जल्दी से आ पाएगी, एक कलर आपका दिखेगा, तो उसकी वजह से मधुमक्खियाँ भी आपके बगीचे में ज़्यादा आ सकती है। तो ये कुछ कुछ बेनिफिट है Stamp paste लगाने के, अच्छी ही है, मतलब कोई नुकसान नहीं है इसको लगा के, फ़ायदे फ़ायदे हैं। तो मेरे हिसाब से लगाना चाहिए आप लोगों को। और टाइम इसका यही है, अक्टूबर के आसपास आप अगर लगाएं तो बहुत ही बढ़िया रहेगा, क्योंकि नवंबर में और दिसंबर में ज़्यादा तेज़ धूप पड़ती है और सनी एरिया वालों को स्टार्टिंग अक्टूबर में ही लगाना चाहिए। जहाँ थोड़ा शेडी साइड है वो अवॉइड भी कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है लगाना ही लगाना, पर अगर लगाएं तो ज़्यादा बढ़िया है, वो अक्टूबर नवंबर तक लगा सकते हैं। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो आप भी आ, अभी हम भी अक्टूबर में ही लगा रहे हैं, थोड़ा सा लेट हो चुके हैं, हालांकि अभी पंद्रह अठारह अठारह अक्टूबर है। तो आप लोग भी जितना जल्दी हो सके उतनी जल्दी लगाएँ और पत्ते याद रहे कि आपके पूरे झड़ने से पहले ही लगाएं, तभी आपको फ़ायदा होगा। अगर आपके आप पूरे झड़ जाएंगे उसके बाद आप लगाएंगे तो कोई फ़ायदा नहीं है, उतने तक आपकी एक साइड की स्किन लगभग जल चुकी होगी, आधी आधी पीली पड़ चुकी होगी, तो उसके बाद कोई फ़ायदा नहीं है। तो उसको रोकने के लिए ही उससे पहले आपको लगाना है। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और इस तरीके की बेहतरीन नॉलेज अपना हम एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करते रहेंगे। अगर आप हमें कमेंट के माध्यम से अप्रिशिएट करते रहेंगे और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। बहुत बहुत धन्यवाद।